आर्क इंफॉर्मेशन लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दवाएं नमस्कार दोस्तों आज मैं जानकारी देने वाला हूँ कि मेडिकल ऑक्सिजिन क्या है जो पेसेंट को दे जाती है वो ऑक्सिजिन क्या है किस टाइब की होती है तो यह एक अवश्चक दवा है जो 2015 से दवाओं की लिष्ट में सामिल है मेडिकल ऑक्सिजिन जो हवा हमारे चारों और विद्वान है वो कई गेसों का मिस्ण होती है जिसमें होता है जिनोन क्रिप्टान ऑक्सिजिन आरगन नाइट्रोजन नियोन और हीलियम होता है यह सब गेसे इसलिए हैं क्योंकि इनके जो बॉलिंग पॉइंट है बहुत ही लो है और जब जो बाताबन का होना जो टेंपरिचर रहता है उस पर यह क्या है गेस में कनवर्ट रहती है मेडिकल आक्सिजिन जो है हमारे चारों और मौझूद हवा में से सुद्ध आक्सिजिन को अलग करके बनाई जाती है और हवा में पाई जाने वाले गेस्टों के वालिंग पॉइंट इस टाइप के हैं देखिए बतारू आपको इस जीनोन है इसका माइनस 108 ऑन सेल्शियस है क्रिप्टान का माइनस 153.2 ऑन सेल्शियस है ऑक्सिजिन का माइनस 183.0 ऑन सेल्शियस आरगन का माइनस 185.9 नेट्रोजन का माइनस 195.8 और नियान का माइनस 246.1 और हीलियम का माइनस 268.9 ऑन सेल्शियस इनके बॉलिंग पॉइंट है मतलब इतना माइनस टेमपेशियस जब आएगा तब यह गैसे जो है लिक्विड में कनवार्ट हो जाएंगी सबसे पहले जीनोन लिक्विड में कनवार्ट होगी फिर क्रिप्टाउन फिर ऑक्सिजन जैसे टेमपरिटर ड्रॉप होते जाएगा यह गैसे जो है लिक्विड फार्म में आती जाएंगी और मेडिकल आक्सिजन बनाने के लिए पहले हवा को ठंडा करके उसमें से नमी और फिल्टर के जरीए धूल और उयली जो असुदियां होती है उनको अलग कर दिया जाता है और जैसे से तापमान को कम होते जाता है गैसे अपने वाइलिंग पॉइंट के कि वैए नीची के तापमान पर लिक्विड में तरल में बदल जाती इसमें से आक्सिएन को अलग कर लिया जाता है क्राय जी टेंक रो में में भरकार डिस्टिबीटर तक भीजाता है और यह जो प्रोसेसिंग होती है यह हाई प्रेसर में होती ताकि हमको गैसों को और ठंडा ना करना पड़े माना वालिंग पॉइंट जो है इनके बढ़ जाते हैं माने ज्यादा मायनस टेंपरिचर से पहले ही यह गैस में लिक्विड में कनवर्ट हो जाती है हो जो गैस हम अलग करते बना जाती हो 99.5 परसेंट प्योर होती सुद्ध होती है अब अलग बात यह है नॉर्मली जो है परस एक परसन है रिलेक्स कंडिशन में सास से आठ लीटर एयर पर मिंट लेता है मतलब पर ड़े कितना लेगा 11,000 लीटर एयर पर ड़े लेगा जो हम तना हम सास लेते हैं सास वआल जो हवा लेते हैं उसमें क्या आथा 20% ऑक्सिजेन ओती है और चोड़ने वापा हवा में 15% ऑक्सिजेन होती त कि यуляinde सास द्वारा ली गई हवा का 5% ही हम इस्तेमाल करते हैं और येही पांच परसेंट ऑक्सिजेन है जो कारवन डैक्सेड म बदलती है यानि एक इंसान 24 गंटे में करीवन 550 लिटर शुद्ध ऑक्सिजिन की अवर्शकता होती है अब हॉस्पिटल में जो ऑक्सिजिन सिलेंडर यूज होता है क्या है उसके वारे में जान करी है यह सेवन क्यूबिक मीटर छमता का सिलेंडर होता है और इसकी उचाही च सिलेंडर आक्सिजिन भी आती है वह सिलेंडर एक आदमी के लिए 20 घंडे तक चलता है तो यह एक जानकारी थी मेडिकल आक्सिजिन के बारे में धन्नवाद आर्क इंफॉर्मेशन लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दवाएं